ब्रेक के बाद आपका स्वागत है सोलन का शामती बायपास महज 5 किलोमेटर का है और करीबन 10 वर्षों से इसका निर्मान कारे चला हुआ है लेकिन अभी तक इसका कारे पूरा नहीं हो पाया है इसकी सबसे बड़ी बज़ा बिभागों में आपसी तालमेल की कमी और अधिकारियों की लापरपा ही है यही कारण है कि कई वर्षों से बायपास का निर्मान अधर में लेटका पड़ा है जिससे शहरवास जिनको रोद जाम का सामना करना पड़ता है सोलन का शामती बायपास महस 5 किलोमेटर का है और करीब 10 वर्षों से इसका निर्मान कारे चला हुआ है लेकिन अभी तक इसका कारे पूरा नहीं हो पाया है इसकी सबसे बड़ी बज़ा बिभागों में आपसी तालमेल की कमी और अधिकारियों की लेट लितिफी है नीन सोय हुए है लोकनिर्मान विभाग ने सड़क बनाने के लिए पहाड़ी खोद दी है और सड़क के आसपास आने वाले बिजली के पूरलों को शिफ्ट करवाने के लिए आगरे के साथ-साथ विभाग में शिफ्टिंग के पैसे भी जमा करवा दिये है लेकिन बिजली बोर्ट है कि गिरने के कगार पर खड़े करीबन आदा दर्चन पॉर्डलों को ना जने किस बज़े से शिफ्ट नहीं कर रही है शेरवासियों ने रोश प्रकट करते हुए कहा कि खुदाई की बिजली के पॉल कभी भी गिर सकते हैं और किसी भी बड़ी दुर्गटना को अंजाम दे सकते हैं लेकिन शायद विभाग किसी बड़ी दुर्गटना होने का ही इंतजार कर रहा है उन्होंने कहा कि जहां ये पॉल गिरने की कगार पर है वे आम रास्ता है बच्चे बुड़े और जवान सभी यहां से गुजरते हैं जो दुर्गटना का शिकार हो सकते हैं और अगर कोई हाथसा होता है तो उसका जिम्मेबार कौन होगा इसलिए समय रहते हैं इन बिजली के खंबो को यहां से शिफ्ट कर देना चाहिए यहां हालत यह है कि जितना भी जो राजगट बाइपास रोड बन रहा है इसमें कुछ एक पोल ऐसे लगती कलके कि जो गिरने की कगारप है जिसमें के लोगों को काफी नुक्सान हो सकता यहां बच्चे स्कूल के भी आएंगे पब्लिक भी चलेगी कलके लिए कोई दूर घटना हो जाती तो इसका रिस्पोंस किसके पास होगा कौन जिम्मेबारी लेगा हमारा यह प्रशासन जो है इसक किसी में का कितना नुक्सान है किसी का बच्चा मालोब तार लम्हतार के निचे तो क्या हो सकता है तो दुर घट ना हो सकती है